अयोद्या राम जन्म भूमिंग का विवाद कोट में पिछले 20 सालों से चल रहा था वैसे देखा जाए तो ये विवाद पिछले 500 सालों से चला आ रहा है जैसे कि आप सब जानते हैं सुप्रिम कोट के आदेश अनुसार वहाँ पर राम मंदिर बनने जा रहा है और हादी में प्रदान मंदिर श्री नरेंद्र मोदी ने राम मंदिर का भूमे पुजन भी किया था लेकिन कुछ लोगों का ये कहना है कि वो भविश्य में वहाँ से राम मंदिर को वापिस हटाएगे तो आज हम देखेगे कि राम मंदीर को फ्यूचर में हटाना पॉसिबल है या नहीं और अगर पॉसिबल है तो किस हद तक पॉसिबल है इसलिए इस वीडियो को एंट टेक्स जरूर देखेगा और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मेशा सुरक्षित रहे मोदी जी ने एक अलगी लेवल की स्ट्रेटेजी अपनाई है प्राइम मिनेस्टर मोदी आयोध्या को एक मेगा टूरिस्ट हब में ट्रांस्वार्म कर रहे है रामायन सर्कित टूरिजम के तहट अयोध्या में एक ताफी बड़े प्रोजेक्ट बन रहे है जैसे की राम जन्म भूमी पर एक भव्य राम मंदिर के अलावा दुनिया का सबसे बड़ा स्टैच्यू भगवान श्री राम का श्री राम इंटरनेशनल एरपोर्ट अगवान श्री राम का म्यूजियम सर्यू नदी का क्लीनिंग प्रोजेक्ट रामायन थीम्ड रेल्वे स्टेशन जो टूरिजम और ट्रांस्पोर्ट को प्रमोट करेगा रामायन का लिए पवितस थलुक और ऐसे कई सारे छोटे बड़े प्रोजेक्ट जिसके कम्पीट होने के बाद आयोध्या पूरा रामायन थीम्ड इंटरनेशनल टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन जाएगा जिसे देखने के लिए दुनिया के हर कोने से लाखो लोग आएगे दोस्तों अभी आप सोचेगे कि इससे रामवंदर की सुरक्षा का क्या लेना देना तो मैं आपको बता दू कि ऐसी जगह को तोड़ना बड़ा ही आसान हो सकता है जहां पर ज्यादा लोग आते जाते ना हो या जिसके बारे में ज्यादा लोग को जानतारी ना हो लेकिन जिस जगह पर रोज हजारों लाखों लोग आते हो ऐसी जगहों को गिराना बहुत ही मुश्किल होता है अगर फ्यूचर में कोई ऐसी सरकार आए जो राम मंदिर के अगेंस्ट में हो और कोई लीगल स्ट्रेटेजी अपना कर राम मंदिर को खतम करने की कोशिश करे तो ये भी इतना आसानी से नहीं हो पाएगा क्योंकि टूरिजम हर साल गवर्मेंट के लिए डिरेक्ली या एंडिरेक्ली लाखों करोडों रुपयों का रिवेन्यू जनरेट करता है और आयोध्या भी टूरिस्ट हब बनने के बाद करोडों रुपयों का रिवेन्यू और तो और बिजनेस अपोचिनिटीज भी जनरेट करेगा और ऐसी जगा जो देश के लिए इतनी फाइदेमन हो उसे खतम या डिमॉलिज करने के लिए बहुत ही जादा स्ट्रॉंग रीजन की जरूरत पड़ती है जो की लगभग ही इंपॉसिबल है क्योंकि अब आयोध्या के साथ ना तो सिर्फ शद्धा जूड़ी है बलकि नैशनल इंट्रेस्ट भी जूड़ जाएगा पुरे अयोध्या नगरी को एक हिंदू थीम दिया जा रहा है इसका ये भी कारण हो सकता है कि ताकि इस पर हमेशा हमेशा के लिए थप्पा लग जाए कि अयोध्या माने श्री राम का और आगे जाकर इस पर कभी कोई सवाल भी ना उठे क्योंकि अयोध्या की हर गली सड़क पे तो श्री राम लिखा होगा अगर ये सारे प्रोजेक्ट्स सक्सेस्पुली कम्प्रीट हुए तो अयोध्या कुछी सालों में एक पवित्र यात्रा के स्थल के साथ एक इमर्जिंग टूरिस्ट हब भी बन जाएगा इस वीडियो में मैंने आपको मेरे विचार बताया कि कैसे अयोध्या में प्रभुश्री राम का मंदिर भाविश्या में भी हमेशा हमेशा के लिए सुरक्षित हो सकता है अच्छे बातं बूलंग आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दिजे हाथ। थोड़ा समाँ दिजी अ मार दिजी एक पार मार दिजीए ।त थीब लिए अगर अच्छी लगी मार दिजी अ